हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? EDUCATOR OF DELHI आपका बहुत स्वागत करता है अपने एजुकेशनल चैनल में। हम लॉ के वीडियो बनाते हैं आपके लिए जो, और हमारे सबसे हॉट फेवरेट सीरीज है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो वही हॉट फेवरेट सीरीज लेकर मैं आज आपके बीच में आया हूँ। तो और सेमेस्टर के हमारे एग्जाम शुरू होने वाले हैं, BA LLB, BCom LLB और LLB के जो बच्चे हैं जिनका सब्जेक्ट है CONSTITUTIONALLAW-1, तो उनके लिए आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो होने वाला है। 70% मार्क्स GUARANTEED है, मेरी तरफ से आपको वादा है कि एग्जाम में यही आएगा, GUARANTEED है, पक्का यही आएगा। मेरा नाम मुकेश किरार है, शायद अब मुझे इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सब लोग मुझे पहचान चुके हैं। तो आज ही से पढ़ना शुरू कर दें और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर कर लें। अगर आप ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेते हो डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स आने से कोई भी नहीं रोक सकता, आपको अच्छे मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता। आपको इन क्वेश्चंस के बढ़िया से आंसर तैयार कर लेने, क्योंकि आंसर राइटिंग से ही मार्क्स मिलते हैं एग्जाम में, क्वेश्चन आने से मार्क्स नहीं मिलते। क्वेश्चन जरूर मेरे आ जाएंगे। टोटल बी और सी सेक्शन में से 8 क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन 6 क्वेश्चन मेरे आ जाएंगे, लेकिन आपको मार्क्स कैसे मिलेंगे? मार्क्स मिलेंगे आपके आंसर राइटिंग से। तो बढ़िया तरीके से आंसर आज ही से तैयार करने में शुरू हो जाएं। और मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूँ CONSTITUTIONALLAW-1 के। तो कॉन्स्टिट्यूशन का पेपर काफ़ी टफ पेपर माना जाता है, यूनिवर्सिटी से भी और बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और कॉन्स्टिट्यूशन एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट भी है, आगे भविष्य में भी हमारे काम आएगा जब हम एडवोकेसी करेंगे, हम जुडिशरी में जाएंगे या किसी भी सेक्टर में हम लॉ के में काम करेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन ही हमारे काम आएगा। तो इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ना भी जरूरी है और अच्छी तरह से पढ़ना चाहिए, मेमोराइज रखना चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, EDUCATOR OF DELHI आपके लिए लेके आए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है CONSTITUTIONALLAW-1 के। CONSTITUTIONALLAW-1 important question 10 और 20 मार्क्स वाले। पहला क्वेश्चन है हमारा, डिस्कस करें the salient features of the Indian constitution. Indian constitution के सैलिएंट फीचर्स क्या क्या हैं। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, constitution of India is federal in the form but unitary in the structure. Discuss कर रहे हैं इसको। जैसे कहते हैं ना कि इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल है अपनी फॉर्म में, लेकिन यूनिटरी अपने स्ट्रक्चर में, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश और सॉरी केंद्र हमारा सबसे ज़्यादा ताकतवर है, सेंट्रल ज़्यादा पावरफुल है। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा, preamble of Indian constitution set out the main objective which the constitution maker wanted to achieve. Discuss करें स्टेटमेंट को। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा, what do you understand by the fundamental right, against whom fundamental rights are available, are they amendable, क्या फंडामेंटल राइट्स को अमेंड किया जा सकता है। रेफर करें इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट डिसीजन को on the subject. What is the effect of the fundamental right on the pre constitutional law, pre constitutional law में फंडामेंटल राइट्स का क्या इफेक्ट था। तो ये टोटल इस स्लाइड में 4 क्वेश्चन हो गए, ऐसे और भी स्लाइड हैं, अभी आके और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो आपके बीच में इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते रहते हैं। तो आपसे मेरा एक रिक्वेस्ट है कि आपके जितने भी क्लास के लॉ के व्हाट्सएप ग्रुप हैं उन सब में ये वीडियो वायरल कर दें ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स इसका लाभ उठा पाएँ। स्पेशली जो आपके कॉलेज में वर्किंग स्टूडेंट है, जो जॉब भी कर रहे हैं, स्टडी भी कर रहे हैं, उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दें, क्योंकि उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। क्योंकि वीडियो इतना बेनिफिशियल होने वाला है कि उनके अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, क्योंकि जो वर्किंग स्टूडेंट होता है उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है पढ़ाई करने में, और पढ़ाई घर और, अ, जो पढ़ाई है, घर है और जॉब है, उसको बैलेंस करने में, तो उनकी काफ़ी हेल्प हो जाती है इस तरह के। तो EDUCATOR OF DELHI जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए आपके लिए CONSTITUTIONAL LAW-1 के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके 10 और 20 मार्क्स के। 5 नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो है in what circumstances and by whom can the fundamental rights guaranteed by the constitution is suspended. जो कॉन्स्टिट्यूशन हमें फंडामेंटल राइट देता है, क्या उन राइट्स को सस्पेंड किया जा सकता है? अगर किया जा सकता है तो किस सर्कमस्टेंसेस में किया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर 6 है हमारा, equality is a dynamic concept, right to equality which may expect and dimension and it can not be imprisoned within the traditional limit. Discuss करें with the help of the judicial pronouncement. Question number 7 है हमारा, article 14 of the constitution of India forbid the class legislation but does not forbid the classification. Explain. Discuss करें doctrine of the reasonable classification, on what ground the state can make the classification while making law. अब क्वेश्चन नंबर 8 है हमारा, what is freedom of speech and expression. Freedom of speech and expression क्या होता है, स्टेट करें रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस को और एक्सप्लेन करें with the relevant case laws. Question number 8 है हमारा, freedom of speech and press is lies at the root of all democratic organisation. Examine करें, रेफर करें लीडिंग केसेस को। तो यहाँ पर हमने टोटल अभी तक 8 क्वेश्चंस कर लिए। इस तरह के और भी क्वेश्चन अभी और भी स्लाइड्स में बाकी हैं, तो टोटल ये 17 क्वेश्चन के आसपास होने वाले हैं। अगर आप इनको कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपके कॉन्स्टिट्यूशन में अच्छे मार्क्स लाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो इसको पक्के तरीके से इसका आंसर बढ़िया तरीके से तैयार कर लें, एग्जाम के फॉर्मेट के हिसाब से आंसर तैयार करें। आंसर थोड़ा सा 4 पेज का कम से कम हो ताकि एग्जाम में लिखने से मार्क्स आपके आ सके। और पॉइंटेड और हाईलाइटेड आंसर होना चाहिए, पैराग्राफ छोटे-छोटे होने चाहिए, हर पैराग्राफ की एक प्रॉपर हेडिंग होनी चाहिए ताकि एग्जामिनर को आपके आंसर को चेक करने में ज़्यादा डिफिकल्टी ना हो। आगे करते हैं हम EDUCATOR OF DELHI जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए हैं आपके लिए CONSTITUTIONAL LAW-1 के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके 10 और 20 मार्क्स के जो सेक्शन बी और सी को कवर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है हमारा, discuss the constitutional right of the freedom of religion in India, whether one is free to induce the conversion of other to his own faith. क्या एक व्यक्ति अपने रिलीजन को अपने हिसाब से बदल सकता है? फ्रीडम ऑफ रिलीजन का मतलब क्या है इंडिया के अंदर? क्वेश्चन नंबर 10 क्या है? Discuss the provision related to protection of life, personal liberty in article 21 of the constitution of India. State how the provision can be implemented judicially. Question number 11 है हमारा, आर्टिकल 32 जो है सोल एंड हार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, एक्सप्लेन करें डॉक्टर अंबेडकर के स्टेटमेंट को with relevant case law. What remedies can be enforced under the Article 32 of the Constitution of India? Right to constitutional remedies भी कहते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर 12 है हमारा, डिस्कस करें briefly the directive principle of state policy, साथ में रिलेशनशिप बताएँ फंडामेंटल राइट और directive principles of state policy के। क्वेश्चन नंबर 13 है हमारा, डिस्कस करें right against exploitation given in the constitution of India. तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में राइट्स अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन जो गिवन है उसके बारे में आपको डिटेल में डिस्कस करना है। तो ये टोटल हमारे अभी तक 13 क्वेश्चन हो गए। इसी तरह के और भी क्वेश्चन हैं, अभी टोटल 17 के आसपास क्वेश्चन होंगे आपके, 16 17। उन क्वेश्चंस को अगर आप कर लेते हो डेफिनेटली आपके अच्छे मार्क्स लाने से कोई भी एग्जाम में आपको नहीं रोक सकता है। तो ये क्वेश्चन जरूर कर लें अच्छे से। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14 है हमारा, culture and educational rights of minorities. तो EDUCATOR OF DELHI जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया है CONSTITUTIONAL LAW-1 के। तो ये भी फिफ्थ सेमेस्टर का ही वीडियो है, BA LLB fifth semester और B.COM LLB fifth semester के बच्चों के लिए भी है। तो क्वेश्चन नंबर 15 है हमारा, एक्सप्लेन करें protection in respects of conviction for offences provided under article 20 of the constitution. Question number 16 है, राइट है short note on the fundamental duties is objective and important. Question number 17 है हमारा, in what circumstances and by whom can the fundamental right guaranteed by the constitution suspended. तो कैस कब और किस परिस्थिति में जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं वो सस्पेंड हो सकते हैं। टोटल हमारे 17 क्वेश्चन हो गए ये जो EDUCATOR OF DELHI आपके लिए लेके आया। अगर आप ये 17 क्वेश्चन के आंसर्स बढ़िया तरीके से तैयार कर लेते हैं तो 70% मार्क्स आपके पक्के हैं, GUARANTEED है। ये मेरी गारंटी है कि आपको 70% मार्क्स लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। बस आपको एक ही काम करना है कि इसके आंसर प्रॉपर तरीके से और बढ़िया तरीके से तैयार करने हैं। छोटे छोटे पैराग्राफ में आंसर होने चाहिए, हर पैराग्राफ की एक प्रॉपर हेडिंग होनी चाहिए ताकि एग्जामिनर को ज़्यादा डिफिकल्टी ना हो आपके आंसर को समझने के लिए। तो इसी तरह से आप पूरे आंसर तैयार करने, अगर आंसर मिलने में तैयार करने में कोई भी आपको डिफिकल्टीज हो रही है तो आप मुझसे जो है आंसर्स की पीडीएफ भी ले सकते हैं। रीजनेबल प्राइस पर मेरे पास पीडीएफ है और वो कितने की है वो कैसे ले सकते हैं अभी। तो EDUCATOR OF DELHI जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए आपके लिए CONSTITUTIONALLAW के। तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को ताकि हम प्रमोट हो सके। और साथ में प्रेस करें बेल आइकॉन को, हमें फॉलो करें इंस्टाग्राम पर, इंस्टाग्राम आईडी है मेरा EDUCATOR OF DELHI के नाम से। साथ में मुझे फेसबुक पेज पर भी आप लाइक कर सकते हैं EDUCATOR OF DELHI के नाम से।
तो अब हमारा जो क्वेश्चन बीच में हमने वीडियो के बोला था वो कि हमें पास सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर्स अवेलेबल हैं पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर, एक रीजनेबल प्राइस पर। अब साथ में जो है आपके वीडियो लेक्चर्स भी हैं इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, वो भी आप हमसे ले सकते हैं। तो किसी भी तरह की कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, EDUCATOR OF DELHI से कांटेक्ट कर सकते हैं आप व्हाट्सएप नंबर nine eight double one nine four double eight double five पर। आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मेरा मेल आईडी है kirar twenty nine dot Mukesh at the rate Gmail dot com. तो आज का वीडियो जो है हमारा CONSTITUTIONAL LAW का था और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अपने जितने भी आपके कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप हैं, क्लास के व्हाट्सएप ग्रुप हैं, लॉ स्टूडेंट्स के व्हाट्सएप ग्रुप हैं, इवन जो आपके कोर्ट के ग्रुप है उसमें भी आप इन वीडियोस को शेयर कर सकते हैं ताकि इंफॉर्मेशनल वीडियो सभी के लिए काम आए। तो आप इन वीडियो को आज ही वायरल कर दें ताकि अधिक से अधिक बच्चे जो है इसका लाभ उठा पाएँ, स्पेशली जो है वर्किंग स्टूडेंट्स या प्रैक्टिसिंग जो इंटर्न इंटर्नशिप कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। तो थैंक यू फ्रेंड्स इतना समय देने के लिए, EDUCATOR OF DELHI को इतना प्यार देने के लिए। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए और भी इंफॉर्मेशनल वीडियो आपके साथ हम रेगुलरली शेयर करते रहेंगे।